हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। तो हरियाणा में पंचायत चुनाव को लेकर के जो लंबा इंतज़ार कर रहे थे वो अब ख़त्म हुआ, क्योंकि जो पंचायत चुनाव है हरियाणा में वो 30 सितंबर से पहले होने हैं। तो वहीं चुनाव कार्यक्रम घोषित, मुख्यमंत्री मनोहर खट्टर ने दी है इसकी मंजूरी। तो यहाँ पर बड़ी खुशखबरी आ गई है, हम इस वीडियो में बताएंगे आपको पक्की खबर। तो लगातार पंचायत चुनाव से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए चैनल को अभी आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो जी हाँ, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो आर्टिकल छापा गया है वो अमर उजाला न्यूज़पेपर में छापा गया है। जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, कल शाम को ये आर्टिकल छापा गया था, रात दस पैंतीस पे देर रात ये खबर आई है। तो यहाँ पर बताया गया है कि हरियाणा में 30 सितंबर से पहले पंचायत चुनाव होने हैं। सीएम मनोहर खट्टर ने दी मंजूरी, पिछड़ा वर्ग को नहीं मिलेगा आरक्षण। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है। तो न्यूज़पेपर में भी ये न्यूज़ आई हुई है, हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, तो देख पा रहे होंगे। तो प्रदेश में 30 सितंबर से पहले होंगे पंचायत चुनाव, सीएम ने दी मंजूरी। तो मुख्यमंत्री मनोहर खट्टर ने पंचायत एवं विकास विभाग के चुनाव कराने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी है। इन चुनाव में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण नहीं मिलेगा और एससी और महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित की जाएंगी। पंचायत एवं विकास मंत्री देवेंद्र बबली ने वीरवार देर शाम यह जानकारी दी है और कहा है कि चुनाव प्रक्रिया शुरू करने के लिए राज्य चुनाव आयोग को कह दिया गया है। जिला परिषद, बीडीसी और सरपंच का चुनाव ईवीएम व पंच का चुनाव मतपत्र से होगा। चुनाव दो चरणों में होंगे या एक साथ, यह निर्णय सरकार व आयोग लेंगे। उधर चुनाव आयोग डीसी को लिखे पत्र में दो चरण में चुनाव होने की संभावना जता चुका है। एक साथ चार वोट डालने पर मतदाता कई बार संशय में पड़कर गलत वोट भी डाल देता है या कर देता है। वहीं मतदाता सूची का जो अंतिम प्रकाशन है वो 22 जुलाई को होगा। इसके बाद 20 दिन बाद आपत्तियों को निपटाया जाएगा और अगस्त के दूसरे या तीसरे सप्ताह में आयोग चुनाव का कार्यक्रम घोषित कर देगा। तो ये यहाँ पर बड़ी खबर है, पक्की खबर है। तो कार्यक्रम बहुत ही जल्द जारी होने वाला है, क्योंकि 22 जुलाई से मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन हो जाएगा। उसके 20 दिन तक ये इसकी आपत्तियां ली जाएंगी और उसके बाद यहाँ पर अगस्त के दूसरे या तीसरे सप्ताह में यहाँ पर जो चुनाव शेड्यूल है, कार्यक्रम उसे घोषित कर दिया जाएगा। तो जो चुनाव हैं आपके सितंबर महीने में होने वाले हैं, तो सितंबर तक ये चुनाव करा लिए जाएंगे, ये कहना है मुख्यमंत्री मनोहर खट्टर के द्वारा। ये यहाँ पर सीएम ने मंजूरी प्रदान कर दी है अपनी तरफ से। तो अब चुनाव आयोग इस पर ये फैसला जल्द लेने वाला है। तो कब तक ये पंचायत चुनाव होगा, तो यहाँ पर मुख्यमंत्री के द्वारा बताया गया है। तो जो ये यहाँ पर चुनाव आयोग है वो कब तक यहाँ पर घोषणा करेगा। तो फिलहाल जो आपको जानकारी मिली वो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद, जय हिंद।